Welcome to Carb Academy. Today I solve class 7th mathematics exercise 8.2। पिछले वीडियो में हम लोगों ने EXERCISE-8.1 को कंप्लीट किया, नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आज के इस वीडियो में EXERCISE-8.2 को बहुत ही इजी मेथड से सॉल्व करेंगे और आप लोग को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। Okay, first question is convert the given fraction fractional number percentage. देखो जो फ्रैक्शन में दिया गया नंबर है, ठीक है, फ्रैक्शनल नंबर जो है उसको कन्वर्ट करना है किसमें, परसेंटेज में। अब परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या किया जाता है आपको पता है, थ्योरी देखे होंगे तो आपको पता होगा। देखो कोई भी नंबर हो उसको परसेंटेज में चेंज करना होगा, उसमें 100 से क्या करना होगा, 100 से मल्टीपल करना होगा। आइए हम क्वेश्चन को बारी बारी से देखते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा खास क्वेश्चन नहीं है, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बहुत ईजी है, ध्यान से बस आपको समझना होगा। पहले से हम क्वेश्चन लिखा के रेडी रखे हैं। First question is a number one by eight. अब वन बाई एट एक क्या है, एक फ्रैक्शनल में नंबर में दिया गया है, ठीक है। और इसको परसेंटेज में क्या करना है, चेंज करना है, कन्वर्ट करना है। ओके, कैसे करेंगे देखो, वन बाई एट आपको मैंने बताया किसी भी नंबर को परसेंटेज में चेंज करने, चेंज करने के लिए उसमें 100 से मल्टीपल कर देंगे, इसमें 100 से मल्टीपल कर दो। ओके, तो 1 से और 100 से करेंगे कितना होगा, 100 हो जाएगा, ठीक है, 100 बाई एट। अब इसको डिवाइड कर दो, और डिवाइड करने के लिए कैसे करोगे, इसको हम क्या करते हैं 4 से, 4 टू जा एट, और इसको 4 से करेंगे 25 फोर जा 100। ओके, ये आ गया आपका 25 बाई टू। 25 में 2 से डिवाइड करोगे कितने टाइम्स में जाएगा, 12.5 टाइम्स में ये डिवाइड हो जाएगा। आप रफ में डिवाइड करके चेक कर लेना, 25 में 2 से जब डिवाइड करोगे तो 12.5 टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा। और ये किस फॉर्म में आ गया, ये परसेंटेज के रूप में आ गया। ये फ्रैक्शनल नंबर था, इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए हमने 100 से मल्टीपल किया, उसको सिंप्लीफाई करते हुए इसको लास्ट में देखो परसेंटेज में हमने आंसर ला दिया। ओके, समझ में आया। बी, बी क्या है, फाइव बाई फोर है। ओके, फाइव बाई फोर, इसको भी परसेंटेज में चेंज करना है ना, जस्ट 100 से इसमें मल्टीपल करेंगे, हो गया। अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, कर दो तो फाइव इंटू हंड्रेड ऊपर है और नीचे क्या है 4, इसको डिवाइड कर दो, 4 को इसको डिवाइड करें कितने टाइम्स में, ये हो जाएगा twenty five times. Twenty five से और फाइव से मल्टीपल करेंगे क्या होगा, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव होता है, यानी one hundred twenty five percentage आपका हो गया। ठीक है, सी क्वेश्चन सी है थ्री बाई फोर्टी। अब ये देखो थ्री बाई फोर्टी, इसमें हंड्रेड से क्या करेंगे मल्टीपल, तो क्या हो जाएगा three into hundred by forty, zero से जीरो कैंसिल। अब यहाँ से देखो टू से टू और टू फाइव जा टेन, यानी फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन बाई क्या हो गया टू, फिफ्टीन में टू से जब डिवाइड करोगे क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, और इसको परसेंटेज में राइट कर लेंगे। ठीक है, आ रहा है समझ में। डी देखो, D question is two by seven. Okay, तो टू बाई सेवन और इसको क्या करेंगे परसेंटेज में चेंज करना है, कन्वर्ट करना है ना, इसमें हंड्रेड से मल्टीपल कर लेंगे तो क्या हो जाएगा two into hundred by seven. Okay, तो यहाँ से डिवाइड कर दो, किसी से कोई कटने वाला है नहीं, तो हंड्रेड से और टू से करेंगे तो टू हंड्रेड बाई सेवन। अब रफ में आप लोग जाइए और टू हंड्रेड में सेवन से डिवाइड कर दीजिए, यहाँ पर हम रफ में कर लेते हैं, टू हंड्रेड में सेवन से डिवाइड करते हैं तो सेवन से डिवाइड से करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये टू टाइम्स में जाएगा फोर्टीन, और यहाँ से सिक्स बच गया, टू, टू एट जा, टू एट जा फिफ्टी सिक्स है, टू एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, टू एट जा फिफ्टी सिक्स, और यहाँ से फोर डिसमल में बच गया। अब क्या करेंगे इसको, इसको हम इतना ही में फ्रैक्शन में लिख लेंगे, इंटीजर में क्या लिखेंगे ट्वेंटी एट जो क्वोशेंट होता है उसको पहले, आ, जिससे डिवाइड किया जाता है उसको, जो रिमाइंडर होता है उसको ऊपर, और जिससे डिवाइड देता है उसको नीचे, आपको सब पढ़ाए हैं पीछे। ठीक है, तो टू हंड्रेड सेवन में जब हम इसको डिवाइड किए तो twenty eight integer four by seven percentage आ गया। आप टू हंड्रेड बाई सेवन में परसेंटेज लिख सकते थे, लेकिन इसको डिवाइड करके इंटीजर में लिख देना अच्छा रहेगा। ठीक है, इंटीजर आपको पढ़ाया है ना पहले चैप्टर टू थ्री में। तो ये हो गया question number one complete. Okay, second question, convert the, convert the given decimal fraction to percentage. अब देखो ये डेसिमल में दिया हुआ है, डेसिमल फ्रैक्शन दिया है ना, इसको परसेंटेज में चेंज करना है, तो कैसे करेंगे देखो, number A zero point six five. Okay, तो जीरो पॉइंट सिक्स फाइव है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, पहले तो पॉइंट को हटाएंगे ना, तो zero point six five point को हटा दिए। जब पॉइंट को हटाते हैं तो नीचे क्या आता है वन लग जाता है, और उसके बाद जितना डिजिट रहता है उतना जीरो लिखना पड़ता है, लगा दिए। आपको परसेंटेज में चेंज करना है, इसमें सौ से क्या कर देंगे डिवाइड, सौ से डिवाइड कर दो, सौ सौ यानी हंड्रेड हंड्रेड कट गया, क्या बच गया सिक्सटी फाइव, यानी सिक्सटी फाइव परसेंटेज हो गया।
समझ गए? Next question B 2.1, इसको क्या करेंगे, 2.1 है, पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पर 1 हो जाएगा, जितना डिजिट उतना जीरो। इसको परसेंटेज में चेंज करना है तो 100 से मल्टीपल कर देंगे, 1 0 से 1 0। अब इसको मल्टीपल कर दो, टू वन यानी ट्वेंटी वन से टेन से करेंगे 210 परसेंटेज हो जाएगा। ओके, सी देखो 0.02, अब ये देखो 0.02, पॉइंट उड़ाएंगे 1, जितना डिजिट उतना जीरो। और इसमें किसको करना है, परसेंटेज में चेंज करना है तो सौ से मल्टीपल कर देंगे, जीरो यानी 2% आपका आंसर हो जाएगा। डी देखो 12.35, ओके क्या करेंगे, 12.35 पॉइंट को उड़ाएंगे, जीरो, अ, पॉइंट के बाद 1 हो जाएगा, जितना डिजिट उतना जीरो। इसको 100 से मल्टीपल करेंगे तो 100 100 कैंसिल, आपका परसेंटेज हो गया 1235 परसेंटेज योर आंसर। ओके, समझ में आया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है estimate what part of the figure is coloured and hence find the percent which is coloured. देखो थोड़ा सा हम अभी कलर नहीं किए हुए हैं, बुक से हम देख लेते हैं कौन कौन कैसे कलर किया गया है। इसको पूरा कलर किया है, ठीक है, इसको हम थोड़ा कलर कर लेते हैं। चलो हमने कलर कर लिया। अब क्या बोला है कि जो देखो figure is coloured and hence find the percentage which colour. तो देखो कह रहा है, कहने का मतलब है क्वेश्चन का कि इसमें नंबर 1 और नंबर 2 और नंबर 3, थ्री, थ्री क्वेश्चन है। तो क्या है कि जो कलर किया गया उसका परसेंटेज बताइए। तो यहाँ पर देखो बाबू कि यहाँ पर 1 पार्ट, यदि इस, इस 1 पार्ट में इसको 4 डिवाइड में करेंगे तो देखो तो सेम सेम हो रहा है। थोड़ा सा फिगर हमारा अच्छा नहीं बना है, आप लोग अच्छा फिगर बनाना, ठीक है, प्रकार से हम ऐसे ही बना लिए हैं। तो क्या है कि इसका 1 पार्ट है लेकिन और 3 पार्ट इसके जैसा होगा और जो कि खाली है, तो यानी 1 पार्ट है यानी वन बाई फोर क्या है इसमें कलर है। और इसमें देखो तो 1 2 3 4 5, 5 में से यानी 3 पार्ट्स कलर है तो थ्री बाई फाइव हो जाएगा। 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 में से 3 5 कलर है। इसको परसेंटेज में कैसे हम बताएंगे, आ जाओ। पहले तो देखो, पहले आप यहाँ पर देखो कि जो कलर्ड है उसको लिख लो पहले। Question number 1, coloured part, colour part क्या है, 1 है ना, कलर्ड पार्ट 1 है और टोटल कितना है, टोटल है 4, 4 में से 1 यानी नीचे जो रहता है वो टोटल होता है और जितना कलर वो ऊपर रखते हैं, तो वन बाई फोर इसमें कलर है। इसका परसेंटेज कैसे निकालेंगे, तो लिखेंगे percentage of colour part, परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज ऑफ कलर्ड पार्ट क्या हो जाएगा, वन बाई फोर, और इसको परसेंटेज में आपको जब भी बताया ना कि उसमें हंड्रेड से मल्टीपल कर देते हैं, इसको डिवाइड कर दो, ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंटेज हो गया। ओके, नेक्स्ट देखो second, second question is colour part कितना, थ्री है ना, लिखेंगे कलर्ड पार्ट थ्री, और टोटल कितने हैं फाइव, यानी फाइव में से थ्री पार्ट कलर है, तो यहाँ से निकाल देंगे percentage of, percentage of coloured part क्या हो जाएगा, three by five into hundred, इसको डिवाइड कर दो ट्वेंटी टाइम्स, ट्वेंटी से और थ्री से करेंगे sixty percentage. Okay, third question, third में क्या है, एट में से थ्री है, तो पहले लिख लो कलर्ड पार्ट एट में से कितना, थ्री है, तो percentage of, percentage of coloured part कितना जाएगा, three by eight into hundred, इसको डिवाइड कर दो ए फोर से टू टाइम्स और ए ट्वेंटी फाइव टाइम्स, यानी सेवेंटी फाइव बाई टू हो जाएगा। इसको डिवाइड करोगे, जब डिवाइड करोगे तो कितने टाइम्स में डिवाइड होगा, इसको जब डिवाइड करोगे तो twenty seven point five times में डिवाइड हो जाएगा और परसेंटेज आ जाएगा। ठीक है, ये भी आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आया समझ में ना, किसी को any problem? Good. Next question four देखो, फोर है आपके सामने, बस आपको कुछ नहीं करना है, बोला है देखो क्वेश्चन फाइंड करना है और ये परसेंटेज में दिया गया है, आराम से इसको सॉल्व कर लेना है। Number A fifteen percent of twenty five, ठीक है, फिफ्टीन परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव को सॉल्व करना है, तो क्या करोगे, बहुत ईजी है, फिफ्टीन परसेंट है ना, तो फिफ्टीन परसेंट देखो जब परसेंट में रहता है और उसको परसेंट से हटाना होता है उसको सौ से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, और जब परसेंट में लाना होता है तो उसको सौ से मल्टीपल करते हैं। तो परसेंट में पहले से है, हटाना है, इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। ऑफ मतलब मल्टीपल होता है, और टू हंड्रेड फाइव वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। देखो ट्वेंटी फाइव से और थ्री से करेंगे सेवेंटी फाइव और डिवाइड बाई टू, तो ट्वेंटी सेवेंटी फाइव में टू से डिवाइड करो कितने टाइम जाएगा, अभी आपको लास्ट क्वेश्चन कराएं इसका, इससे पहले वाला इतना बार में वो डिवाइड हो जाएगा। आप डिवाइड करके चेक कर लेना, क्योंकि हम पहले सब चीज़ सब चीज़ पढ़ा चुके हैं डिवाइड वाला। ओके, पढ़ाए हैं ना कि नहीं पढ़ाए हैं, सब पढ़ाए हैं। बी देखो, one percent of one hour, तो हावर को पहले हम सेकेंड में चेंज करेंगे। कैसे करेंगे देखो, क्या लिखेंगे कि वन परसेंट ऑफ, पहले हावर से इसको मिनट में चेंज करेंगे, तो वन हावर्स मतलब वन हावर्स में आपको पता है ना, यहाँ देख लो कि वन हावर में वो सिक्सटी मिनट होता है और सिक्सटी मिनट में सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड होता है, यानी two three hundred three thousand six hundred होता है, ठीक है। तो one percentage of one hundred one hour यानी सिक्सटी मिनट हो जाएगा। अब वन परसेंट ऑफ इसको सेकेंड में चेंज करते हैं तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड हो गया। तो वन परसेंट को वन बाई हंड्रेड लिखेंगे, ऑफ मतलब मल्टीपल, और सिक्सटी इंटू सिक्सटी, जीरो से जीरो, एक जीरो से ए जीरो, क्या हो गया, ऊपर one six six, six six या thirty six, your answer. Okay, C देखो, बीस परसेंट ऑफ, बीस percent of two hundred, two hundred, two thousand fifty, five hundred है, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट, परसेंट मतलब उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, परसेंट हटाने के लिए ऑफ मतलब मल्टीपल, और ये ज्यों का त्यों, जीरो से जीरो, वन जीरो से वन जीरो। अब ट्वेंटी से और ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल करोगे, ठीक है, ट्वेंटी से और ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल करोगे कितना होगा, फाइव हंड्रेड हो जाएगा आंसर। ओके, डी, डी है कि seventy five percent of one K G. Okay, तो सेवेंटी फाइव परसेंट यानी परसेंट का हटाने के लिए सौ से मल्टीपल, ऑफ मतलब मल्टीपल हो जाएगा, परसेंट हटाने के लिए सौ से डिवाइड मल्टीपल नहीं सॉरी, ऑफ मतलब मल्टीपल, वन के जी, के जी को ग्राम में चेंज कर देंगे तो आपको पता है ना कि वन के जी में वन थाउजेंड ग्राम होता है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ग्राम हो जाएगा वन थाउजेंड, ठीक है। तो क्या करेंगे, अब इसको मल्टीपल कर देंगे, हो जाएगा। कैसे करेंगे, तो इसको ऐसा करो जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, इसको मल्टीपल कर दो, सेवन अरे जीरो, इतना क्या हो गया, ग्राम हो गया। यदि आप इस ग्राम में आया है तो इसको केजी में भी चेंज कर सकते हो। कैसे, यदि एक ग्राम में आया है तो इसको डिवाइड कर दो वन थाउजेंड से, वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव क्या हो जाएगा, लीटर आ जाएगा, केजी आ जाएगा, ठीक है, आंसर। तो आप मतलब इतना ही करना, सेवन हंड्रेड फिफ्टी ही कर देना, इतना ही काफ़ी है। ओके, ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा क्वेश्चन नंबर फोर भी। फाइव को देखते हैं। फाइव देखो थोड़ा सा अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, फाइव को ध्यान से देना होगा। Find the whole quantity of अब five percent of its six hundred. चलो इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ से नंबर ए, फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट है ना, इसको डिवाइड में सौ आ जाएगा, क्योंकि परसेंट हटाने के लिए सौ से डिवाइड करते हैं और परसेंट में लाने के लिए सौ से मल्टीपल करते हैं। ये बात आप लोग को पता होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ऑफ मतलब मल्टीपल, ऑफ मतलब मल्टीपल। अच्छा, इस क्वेश्चन को देखो करने के लिए पूछ रहा है ना, ऐसा बात है कि five percent of its is six hundred, कहने का मतलब कि फाइव परसेंट का कौन सा भाग सिक्स हंड्रेड होगा, ये पूछ रहा है। तो आपको तो पता नहीं है, तो क्या कहेंगे कि फाइव हंड्रेड का जो भाग होगा, जो पार्ट होगा, वो एक्स होगा। इज मतलब क्या होता है, इक्वल, ऐसे कर लेंगे और ऐसे सॉल्व हो जाएगा। लेकिन आपको बातें समझ में नहीं आई, अभी हम आपको और डिटेल में पढ़ाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी आप लोग का स्टार्टिंग है ना, इसलिए हम अच्छे से क्वेश्चन लिख कर लिख करके और बताते चले चलते हैं, ठीक है। Five percent of its is six hundred, देखो कौन सा भाग, मतलब फाइव परसेंट का कौन सा भाग छः सौ होगा, ये आपका क्वेश्चन है। तो आप लोग क्या कैसे बनाइएगा, सबसे पहले करिएगा कि होल क्वांटिटी मतलब जैसे पूरे के लिए आप एक्स मान लो सभी क्वेश्चन के लिए, कि आपको पता नहीं है क्योंकि सभी क्वेश्चन में पूछ रहा है कौन सा भाग के लिए क्या होगा। तो आप ऐसा कर लो कि यहाँ पर हेडिंग में सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना है ना, तो आप ऐसा लिख लो कि let the whole number, sorry let the whole, let the whole quantity be, quantity be x in given question. Okay, मतलब कि आपको यहाँ पर पता नहीं है तो सब सभी क्वेश्चन के लिए आप एक्स मान लो, क्योंकि सभी क्वेश्चन एक ही जैसा है, ठीक है। तो ऐसा बनाओ इसको कि फाइव परसेंट है ना, तो लिखो पहले Five percent of x, five percent of x is मतलब क्या होता है, इक्वल, और ये हो गया सिक्स हंड्रेड। बात को समझिए, हमेशा आपके लाइफ में काम करेगा। बोल रहा है कि five percent of its is six hundred, तो फाइव परसेंट ऑफ कौन सा पार्ट, तो हमने, हमको पता नहीं है तो हमने क्या इसको लेट कर लिया है सभी क्वेश्चन के लिए एक्स, यहाँ पर एक्स लिख लिया। इज का मतलब क्या होता है, इक्वल, और सिक्स हंड्रेड। तो देखो अब क्या हो जाएगा, फाइव परसेंटेज का मतलब क्या होता है, हटाने के लिए सौ से मल्टीपल या डिवाइड, और ऑफ मतलब मल्टीपल, और एक्स तो x equal to six hundred. इसको अब सॉल्व कर लो, कैसे करेंगे देखो, फाइव से और एक्स से करेंगे तो फाइव एक्स ऊपर ऊपर, और ये है हंड्रेड इक्वल में सिक्स हंड्रेड। अब इसको क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर रहा है इधर, ठीक है, इक्वल के साइड भेजेंगे तो क्या करेगा, मल्टीपल, तो ये हो जाएगा five x equal to six hundred into six hundred into hundred. अब एक्स में फाइव मल्टीपल कर रहा है, इक्वल के साइड जाएगा तो डिवाइड कर देगा, तो x equal to six hundred into hundred अब बाई फाइव, इसको डिवाइड कर दो ट्वेंटी टाइम्स, और सिक्स हंड्रेड से और ट्वेंटी से मल्टीपल करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड हो जाएगा। ये देखो आपका x equal to twelve thousand, यानी फाइव परसेंट का twelve thousand is six percent, यानी ट्वेल्व थाउजेंड का फाइव परसेंट कितना होगा, सिक्स हंड्रेड। ये क्वेश्चन आपसे बोल रहा था, ठीक है। ऐसे ही सारे क्वेश्चन बनेंगे। ए हो गया, अब बी को देखो, बी है कि twelve percent of, twelve percent of it is one thousand अस्सी रुपीज। ओके, आपको पता नहीं है तो ट्वेल्व का ट्वेल्व परसेंटेज ऑफ उसको एक्स लेट कर लो, इज मतलब इक्वल वन थाउजेंड एटी, तो ट्वेल्व बाई हंड्रेड ऑफ मतलब एक्स मल्टीपल ऑफ मतलब multiple into x equal to one thousand eighty. अब यहाँ से देखो ट्वेल्व को और एक्स में मल्टीपल करेंगे ट्वेल्व एक्स और बाई में हंड्रेड इजकल टू इतना, ये डिवाइड कर इधर आएगा तो मल्टीपल कर देगा, तो twelve x equal to one thousand eighty into hundred और एक्स में ट्वेल्व मल्टीपल कर रहा है, डिवाइड में इधर चल जाएगा तो करेगा इंटू हंड्रेड और बाई ट्वेल्व, इसको डिवाइड करो। हाँ, जब इसको डिवाइड करते हैं तो कितने टाइम्स में जाएगा देखो, तो इसको करते हैं टू से फिफ्टी, ये टू से सिक्स, फिर इसको टू से करते हैं थ्री, इसको टू से करते हैं ट्वेंटी फाइव, फिर इसको थ्री से कर दें क्या, थ्री से हो जाएगा क्या, हाँ थ्री से हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री सिक्स जा एटीन और एक जीरो, तो थ्री सिक्सटी से और ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल कर दो, रफ में करो थ्री सिक्सटी से और ट्वेंटी फाइव से, तो थ्री सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल करोगे तो हम कैलकुलेटर में करके लिख देते हैं, ठीक है, थ्री सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव से मल्टीपल किए तो यह गया नाइन थाउजेंड, कितना आया नाइन थाउजेंड आपका हो जाएगा आंसर। ओके, इसी तरह नेक्स्ट सी है, सी को यहीं पर हम सॉल्व करते हैं यदि जगह है तो, ठीक है, सी यहीं पर सॉल्व कर लिया जाए। Forty percent of it is five hundred kilometre, तो क्या आपको पता नहीं ना, तो forty percent of x is equal to इतना। अब क्या करेंगे, उसको परसेंटेज में हटाएंगे तो सौ से डिवाइड ऑफ मतलब गुना, और यहाँ पर फाइव हंड्रेड, तो ये हो जाएगा four x by hundred is equal to five hundred, और ये मल्टी डिवाइड कर देगा तो मल्टीपल कर देगा, तो four x is equal to five hundred into one hundred, x is equal to five hundred into hundred by, multiple में है तो डिवाइड में चल जाएगा, इसको डिवाइड कर दो, ये हो जाएगा twenty five times, x is equal to five hundred से और ट्वेंटी फाइव से जब मल्टीपल करोगे, ठीक है, फाइव, फाइव हंड्रेड से और ट्वेंटी फाइव से जब मल्टीपल करोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, ए, ये आपका हो जाएगा, अच्छा मल्टीपल में थोड़ा सा हम लोग को मल्टीपल में दिक्कत हो रहा है, देखो यहाँ फोर्टी परसेंट है ना, यहाँ फोर्टी लिखो, सॉरी फोर्टी, फोर्टी, यहाँ पर फोर्टी रहेगा, ठीक है, तो फोर्टी रहेगा तो इसको फिर तो डिवाइड करने में मल्टीपल में गलती हो जाएगा, वन जीरो से ये गलती हो गया, वन जीरो से वन जीरो पहले, फिर फोर बच गया, फोर से, फोर से इसको कर दो, फोर से कितने टाइम्स जाएगा, ये जाएगा टू टाइम्स और ये टू हंड्रेड फिफ्टी, फिर टू से फाइव, यानी टू हंड्रेड फिफ्टी से और फाइव से करेंगे तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड, कितना हो जाएगा वन थाउजेंड होगा, नहीं वन थाउजेंड और twelve thousand, twelve hundred fifty हो जाएगा, दो सौ पचास ले और पाँच से मल्टीपल करोगे तो बारह सौ पचास आपका आ जाएगा, ठीक है, मल्टीपल करके देख लेना। और लास्ट देखो सेवन हंड्रेड, ठीक है, seven hundred of its is forty minutes है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग को जस्ट इसी तरह से सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना है, ऐसे लिख लेना है, उसे बना देना है। तो डी और ई आप लोग के लिए क्वेश्चन है जो कि आपको बना करके सेंड करना है, मेरे व्हाट्सअप नंबर पर चेक होगा, ठीक है। इन दोनों क्वेश्चन को आप लोग को बना करके सेंड करना होगा eight three eight three eight nine six one one nine पर बन जाएगा ना। दोनों क्वेश्चन बहुत ईजी है, जैसे आप ए बी सी बनाए हो उसी तरह डी ई बनेगा। ओके चलिए, ओके नेक्स्ट देखो सिक्स, सिक्स देखो तो सिक्स क्या है, सिक्स है कि convert given percent to decimal fraction and also to fraction in simplest form. Okay, तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है, बहुत इजी है। सिंपलेस्ट फॉर्म तो आप लोग जानते हो ना, पच्चीस परसेंटेज है तो डिवाइड कर देंगे, लेकिन इसमें क्या है कि आपको एक डिसमल फ्रैक्शन में करना है और फ्रैक्शन इन सिंपलेस्ट फॉर्म में भी करना है, तीन चीज़ में करना है, ठीक है। आइए इसको हम लोग आराम से करेंगे। ए नंबर ट्वेंटी फाइव परसेंटेज है, ठीक है। परसेंटेज में पहले फ्रैक्शन में पहले चेंज कर लेंगे, तो फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए क्या करना होगा, ट्वेंटी फाइव है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो परसेंट हटाएंगे, परसेंट हटाने के लिए सौ से डिवाइड कर देंगे, ये देखो फ्रैक्शन में आ गया। फ्रैक्शन के बाद इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करने के लिए बोला है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दो, पच्चीस यानी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो ये हो गया वन बाई फोर। ओके, अब इसको बोला है कि डिसमल फॉर्म में, तो वन में फोर से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, आप करके देख लेना रफ में जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। हमको तो याद है, ऐसे ही कर दिए, लेकिन आप लोग क्या करिएगा, वन में फोर से डिवाइड करिएगा। आपको हम डिसमल पढ़ाएं इसलिए नहीं बता रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, पीछे टू एक्सरसाइज में बताए हैं, ठीक है। बी देखो, बी देखो वन हंड्रेड फिफ्टी परसेंट है, तो पहले इसको फ्रैक्शन में कैसे चेंज करेंगे, बट यानी डिवाइड में हंड्रेड कर देंगे। इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करने के लिए क्या करेंगे, सिंपलेस्ट फॉर्म में करने के लिए इसको हम क्या करेंगे, इसको हम जीरो जीरो डिवाइड है, फाइव से थ्री, ए फाइव से टू, यानी ये हो गया थ्री बाई टू। इसको डिसमल में करने के लिए थ्री में टू से डिवाइड कर देंगे, वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। सी देखो ट्वेंटी परसेंट डिसमल में बताएं आप लोग को पहले, इसलिए यहाँ पर नहीं बता रहे हैं कैसे किया जाता है, ठीक है, आप लोग का आता भी होगा। इसको हंड्रेड कर देंगे, जीरो जीरो टू से फाइव, यानी वन बाई फाइव आ गया। वन में फाइव से डिवाइड करो कितने time, zero point two times. Decimal में हो गया, फ्रैक्शन में हो गया और सिंपलेस्ट फॉर्म में भी हो गया। डी देखो फाइव परसेंट है तो फाइव बाई हंड्रेड, इसको डिवाइड कर दो ट्वेंटी टाइम्स, यानी वन बाई ट्वेंटी हो गया। वन में ट्वेंटी से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव आ जाएगा। तो डिसमल का डिवाइड आप लोग का आना बहुत ज़रूरी है। टू पॉइंट फोर फाइव में आपको हम बहुत अच्छे से समझाएं, पूरा आपका है ही, इसीलिए तो पीछे सब कुछ पढ़ा दिया जाता है बेसिक, उसके बाद आगे आपको क्वेश्चन मिलते रहता है, ठीक है। अब in a city thirty percent are female और forty percent are male and the remaining the children, what percent are children. देखो कोई सिटी है जिसमें ए, महिला जो है औरत तीस परसेंट है, पुरुष जो है चालीस परसेंट है, तो अब बच्चा के परसेंटेज बताना है। आइए, ये बहुत ईजी है और आपको इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, ठीक है। टोटल वोट पहले कितना है, ए, वोट बोल रहे हैं कितना है, थर्टी और फोर्टी, सेवेंटी परसेंट, दोनों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो लिखेंगे पहले परसेंटेज, ठीक है, percentage of female, percentage of females, percentage of females कितना है, फोर्टी परसेंट, ठीक है।
percentage of male वो कितना है, ए, percentage of, sorry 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 female जो है थर्टी परसेंट है, ठीक है, और ये है फोर्टी परसेंट, ठीक है। तो टोटल को पहले ऐड कर लेंगे, तो total percentage, total, total percentage of female and male दोनों को ऐड कर दो, थर्टी परसेंट प्लस फोर्टी परसेंट कितना हो गया, सेवेंटी परसेंट। और परसेंटेज किसी का क्या होता है, हंड्रेड होता है, यानी हंड्रेड में सेवेंटी परसेंट इन लोग हैं। तो अब चिल्ड्रेन को बताना है ना, तो लिखेंगे percentage of children, percentage of children क्या हो जाएगा, टोटल कितना, हंड्रेड परसेंट कोई भी पॉपुलेशन होता है उसमें से सेवेंटी परसेंट मेल और फीमेल है, तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। बाकी जो बचे हैं क्या बचेंगे, स्टूडेंट, ए, बच्चे ही बचेंगे। तो हंड्रेड माइनस सेवेंटी कितना, थर्टी परसेंट। तो क्या लिखेंगे कि thirty percent, hence thirty percent are children. Okay, your answer. Okay, अब देखिए question number eight, out of fifteen thousand voters in constituency sixty hundred voted, find the percentage of voters who did not vote, can you now find how many actually did not vote. Okay, अब देखो इस क्वेश्चन को क्या करना है कि किसी मतलब आउट ऑफ फिफ्टीन थाउजेंड वोटर्स हैं जिसमें सिक्सटी परसेंट वोटेड एक क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है, कॉन्स्टिट्यूएंसी सिक्सटी परसेंट वोट है। तो आपको क्या करना है कि find the percentage vote who did not vote. कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि आपका ही कोई सिटी है और उस सिटी में इतना लोग रहते हैं, वोटर्स रहते हैं, उसमें इसमें सिक्सटी परसेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी मतलब वोट देने वाले हैं, ठीक है। और पूछ रहा है कि हु डिड नॉट वोट, मतलब कितने लोग वोट, कितने परसेंट वोट नहीं दिए। तो can you now find how many actually did not, मतलब कितने लोग वोट नहीं दिए वो आपको परसेंटेज बताना है। सिक्सटी परसेंट दिए हैं, आपको बताना है कितने परसेंट वोट नहीं दिए हैं और कितने लोग नहीं दिए हैं ये भी बताना है, परसेंटेज के साथ में कितने लोग नहीं दिए वो बताना है आपको, ठीक है। बात को समझ गए। आइए टोटल वोट पहले निकालो, टोटल वोट कितना है, फिफ्टीन थाउजेंड है। ओके, टोटल वोट फिफ्टीन थाउजेंड है। तो परसेंटेज ऑफ वोटेज कैंडिडेट लिखेंगे कि परसेंटेज, ठीक है, percentage Percentage of voted, percentage of voted, ए, क्या है, कैंडिडेट है ना, कैंडिडेट ही वोट देते हैं। कैंडिडेट कितने हैं, 60% की है कॉन्स्टिट्यूएंसी। ओके, अब चलो 60% दिया हुआ है। अब percentage of not vote, percentage of not vote candidate कितना हो गया, 60% तो दिए हैं और कितने परसेंट वोट नहीं दिए, तो मान लो कि 100% होता है, 100% में 60% नहीं दिए हैं तो माइनस कर देंगे तो इतना परसेंट नहीं देने वाले आ जाएंगे, यानी 40%। अब देखो 40% का 15,000 निकाल देंगे, आपको पता चल जाएगा कितना परसेंट वोट नहीं दिए हैं। तो actual candidate, actual, actual candidate, actual candidate who did, who did not vote, who did not vote कितना, 40% ऑफ 15,000। ओके, तो 14% यानी 14% का मतलब होता है 14 बाई हंड्रेड और ये हो गया 15,000, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल। अब यहाँ से देखो 150 से 40 से मल्टीपल कर देंगे, 150 से और 40 से जब मल्टीपल करेंगे तो आपको क्या आ जाएगा, 6,000 your answer. Last में लिख देंगे कि hence 6,000 candidate, 6,000 candidate did not vote. Okay, your answer. देखो क्या था कि, ए, किसी मोहल्ला था, कोई क-, मोहल्ला था जिसमें 15,000 वोटर्स थे वोट देने वाले, जिसमें 60% वोट नहीं दे दिए हैं। तो आपको बताना है कितने परसेंट वोट नहीं दिए, तो 40% नहीं दिए हैं। जब 40% नहीं दिए तो कितने लोग हो गए, 40% में कितने लोग हो गए, ये बताना था आपको। तो क्या हुआ, 6,000 यानी सिक्स, सिक्स थाउजेंड वोट नहीं लोग दिए हैं, 6,000 वोट नहीं दिए हैं। ठीक है, Meeta saves four, four thousand from her salary. देखो मीता सेव करती है अपने सैलरी से 4,000। तो it if this is 10% of her salary, what her salary. देखो वो क्या करती है, मीता क्या है ना, एक लड़की है जो एक जॉब करती है, जॉब करती है तो इतना अपना सेव करती है पर मंथ। ओके, तो ये पूछ रहा है कि अब बताओ कि मीता 10% अपने सैलरी का इतना बचा रही है, तो उस सैलरी कितना उसको मिलता है, ये क्वेश्चन है। ठीक है, बात को समझ रहे हैं ना, आ जाओ इसको सॉल्व करो।
Ten percent of salary, ten percent of salary. एक बात बताओ, यहाँ पर, ए, मेरे ख्याल से क्वेश्चन में मिस्टेक है, ठीक है, क्वेश्चन में मिस्टेक है। यहाँ पर फोर थाउजेंड है ना, ठीक है, फोर थाउजेंड है, ए, फोर थाउजेंड है, unit tens hundred thousand. Ten percent of four क्या है, फोर थाउजेंड है ना, ten percent of, ten percent of क्या है। अच्छा एक बात बताओ, इसको सॉल्व करने के लिए मिस्टेक हो रहा है। कह रहा है कि Meeta four thousand from, from her salary, if it, if this is ten percent of her salary तो व्हाट हर सैलरी। तो सैलरी तो हमें पता नहीं है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, लेट करना पड़ेगा। तो लेट करेंगे पहले, let Meeta, let Meeta salary be X, ठीक है, हमें पता नहीं है तो एक्स कर लिए। नाउ अब क्या है, ten percent of, ten percent of salary, ten percent of salary उसका कितना हो रहा है, फोर थाउजेंड, कितना, फोर थाउजेंड, ठीक है, फोर थाउजेंड। अब क्या हो जाएगा देखो, टेन परसेंट, परसेंट को हटाने के लिए सौ से मल्टीपल, डिवाइड, ओके, ऑफ मतलब मल्टीपल। ये सैलरी आपको पता नहीं है तो उसको लेट क्या किए हैं, उसको एक्स किए हैं, तो ये हो गया एक्स इजकल टू में फोर थाउजेंड। अब ये देखो टेन और एक्स ले करेंगे टेन एक्स और ये फोर थाउजेंड और इधर आएगा तो ये सौ मल्टीपल में जाकर क्योंकि डिवाइड कर रहा है, तो एक्स इजकल टू इतना इंटू हंड्रेड। अब ये देखो क्या है, अब ये टेन मल्टीपल कर इधर आएगा तो डिवाइड कर देगा, जीरो जीरो कैंसिल, यानी एक्स इजकल टू और ये जीरो, इतना रुपया उसके पास सैलरी था। Unit tens hundred thousand ten thousand, यानी फोर्टी थाउजेंड उसके पास सैलरी था। लास्ट में लिख देंगे hence, hence Meeta, Meeta salary इतना। ओके, आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। एक लास्ट क्वेश्चन है, बहुत छोटा है, उसको भी देख लो। A local cricket team played twenty match in one season. कोई क्रिकेट खेलने वाले आप गांव गांव मोहल्ले के बच्चे, ठीक है, वो लोग बीस मैच खेले हैं एक सीजन में और वो लोग जीते कितने हैं, ऑन ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो of them how many matches did you win. अब बताओ कि वो कितने मैच जीते हैं। मान लो बीस मैच खेले हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट मैच जीते हैं, तो कितने मैच जीते हैं ये बताना है। ये तो बेहद ही आसान है। देखो क्या करेंगे, नंबर ऑफ मैच पहले लिखेंगे, Number of number of match played by cricket team, cricket team कितना? 20। ओके, और टोटल विन मैच कितना है? 20 मैच का 25% लिखेंगे। परसेंटेज ऑफ पहले लिख लो, परसेंटेज ऑफ ऑन मैच जो पहले गिवन रहता है उसको लिख लो 25%। अब चलो, अब 20 मैच का 25% कितना विन होगा, तो लिखेंगे कि total, total matches, total matches on, on by them क्या हो जाएगा, 25% का, ठीक है, 25% ऑफ 20 मैच, तो 25% मतलब 100 से डिवाइड और ये 20, 0 0, इसको 5 से 2 और ये 5 से 5 5 या 15, फिर 5 से इसको कर दो 2 कैंसिल, कितना 5 आ गया, यानी 5 मैच जो है वो लोग जीते हैं। लास्ट में लिख देंगे कि hence, hence they on, they on 5 match हो गया। ठीक है, आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं 8.3 में।